नमस्कार मैं दिगंबर कश्या नियोड थेरेपिस्ट आज हम बात करेंगे एक ऐसी समस्या जो हर व्यक्ति को कभी ना कभी जरूर हुई होती है गैस और एसिडिटी की समस्या व्यक्ति कंप्लैंट करता है कि मुझे गैस बन रही है और जब गैस बनती है तो समदि में नहीं आता की करूं तो करूं क्या किस काॉंट से मुझे गैस बनी और काईब व्यक्ति कप्लैंट करता है कि उसका पेट फूल ने लग जाता है यानि कि जब पेट पेट बर जाती है तो पेट ऐसा लगता है कि भारी हो गया पेट फूल ने लग जाता है कि वामेटिंग आती है गैस ज्यादा हो जाने पर हैड़ेक हो सकते हैं अगर आपका लीवर ठीक प्रिकार से वर्क नहीं कर रहा यानि कि आपकी डाइजेशन प्रिक बनी रहती है आपका पेट साफ नहीं होता तो आपको गैस की समस्या बन सकते हैं आप भार का खाना ज्यादा खाते हैं आप मिर्स पेसा लेक तला हुआ फ्राइड इस्पाइसी भोजन ज्यादा खाते हैं तो आपको गैस्ट्रिक प्रॉब्लम हो सकती है आप ट्रेवलिंग सोते हैं सुभा देड़ से सोकर उठते हैं पानी बहुत ज़्यादा कम पीते हैं चाय कॉफी का बहुत ज़्यादा सेवन करते हैं स्मोकिंग बहुत ज़्यादा करते हैं एलपन का नियंतर सेवन आप करते हैं फिजिकल अक्टिविटी बिल्कुल जीरो एक्सरसाइज आप बि गैस की समस्या हो जाती है अगर आपको गैस की समस्या हो जाती है और आप बहुत दुखी परेशान हो जाते हैं उसके लिए एक छोटा सा टीटमेंट में आपको सिखाऊंगा आपको गैस की समस्या कितने भी दिनों से आपकी गैस की समस्या हमेशा के लिए ठीक हो सकती है तो आपको गैस काफी लंबे समय से है उसके लिए बहुत इफेक्टिव टीटमेंट यहां थोड़ा सा टैलकम पाउडर लगाना ऐसे दूसरी साइड उसके बाद हमें अपने अंगूटे से इधर घिसना है देखेंगे फिर पेशेंट को नीचे लिटाने पेशेंट को इस प्रिकार से सीधा लिटाने और दोनों थाई पर हमें प्रेशा देना आपको प्रेशा देखेंगे इस प्रिकार से 6 सेकेंड यहां दबाना फिर इधर 6 सेकेंड दबाना तो बिल्कुल पास पास और हर बार 6 सेकेंड प्रेशा रहें इसके लिए आप घड़ी का यूज़ कर सकते हैं यानि कि थाईपर गुटने से उपर आपको 6 पॉइंट बनाने और ऐसे गुटने से नीच आपको 6 पॉइंट बनाने हर बार 6 सेकेंड प्रेशार आना चाहिए इस प्रिकार से यहां पर भी 6 सेकेंड प्रेशार बहुत इफेक्टिव ट्रीटमेंट गैस की समस्या के लिए करते के साथ ही जो आपका पेट फूलता है आपका ठीक नहीं है भूग लगती है लेकिन खा करें और उसके परिणाथ स्वयान देगी दोस्तों अभी आपने इस विल्यों के माध्यम से जाना क्या ऐसे कारण है जिसके कारण से हमें डिरंतर गैस की समस्या होती है और हम बहुत परेशान होते हमारा पेट फूल जाता है हमें भूग नहीं लगती लगता तो ऐसा कि मैं बहुत खालूमा और आप जड़ा सा खाते हैं और आपका पेट फूल जाता है क्योंकि आपको गैस्टी ट्रेबल रहती है आपका डाइजेशन प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा है जिसके कारण से आपका जड़ा सा खाने खाने के बाद आपका पेट भर जाते है अगर आपको हिंग आपको डालना है हिंग को भून लेना है अच्छी क्रकिर हिंग होने चाहिए और सवात के अनुसार आप उसमें काला नमक डालना यानि की अजवायosition को तवे पर भून लेना है उसमें भून कर थोड़ा सा हिंग डाल लेना है और उनका चूरन बना लेना हुस्में थ सिखाया वो treatment आप regular करें अगर जादा दिन से समस्या तो हो सकता है कि कुछ दिन आपको regular करना पड़े लेकिन बहुत effective treatment है बहुत अच्छे हो सकते हैं दोस्तों उम्मीद करता हूं वीडियो आपके लिए बहुत informative होने वाली है अगर हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हमारे चलू को सब्सक्राइब जरू करें वीडियो को लाइक करना ना भूले और बैल आइकन बटन जरूर दबा दे जिससे कि जो भी वीडि करें आपको अभी तरही देमें